नमस्कार दोस्तों, all Hindi idea YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों अगर आपके पास में कोई भी लैपटॉप है और यदि आप उस laptop mein Wi-Fi connect करना चाहते हैं और अगर आपका Wi-Fi connect नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक करेंगे, आज की video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। आपके पास में कोई भी किसी भी कंपनी का लैपटॉप है और कोई भी आपको Wi-Fi connect करना है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो मेरे पास है ओप्पो का F seventeen pro mobile phone है और मैंने यहाँ पर Wi-Fi ऑन कर रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हो हॉटस्पॉट मैंने यहाँ पर ऑन कर रखा है, लेकिन अगर यहाँ पर मैं इसको कनेक्ट करता हूँ और यहाँ पर मेरे से पासवर्ड पूछा जाएगा जो कि मैं यहाँ पर डाल दूंगा, फिर भी मेरा जो वाईफाई है वो कनेक्ट नहीं हो रहा। जैसा कि अभी आपको मैं लाइव करके दिखाऊंगा। जैसा कि यहाँ पर मैंने पासवर्ड डाल दिया है, उसके बाद में मैं एंटर करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो मेरा वाईफाई है अभी कनेक्ट ही नहीं होगा। तो यहाँ पर देख सकते हो इसी प्रकार का एरर दिखा रहा है, लेकिन मेरा जो वाईफाई है कनेक्ट नहीं हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि can't connect to this network, यानी जो मेरा जो वाईफाई है वो कनेक्ट नहीं हो रहा। अगर आपको ये भी प्रॉब्लम आ रही है तो इसको आप कैसे ठीक करेंगे और अपना किसी भी स्मार्टफोन से किसी भी लैपटॉप या फिर कोई भी आपको Wi-Fi connect करना है तो कैसे करेंगे, चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको वाईफाई का ऑप्शन मिल जाएगा इंटरनेट का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर मिलेगा वाईफाई का। आपको क्या करना है, यहाँ से वाईफाई के बटन वाले पर क्लिक कर लेना है और चलिए इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर आपको मिलेगा मोर वाईफाई सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में जो आपकी सेटिंग है वो ओपन हो जाएगी। चलिए इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। इसके अंदर आपको क्या करना है, यहाँ पर वाईफाई ऑफ मिलेगा, नहीं तो आप इसको ऑन कर दीजिए, ऑन भी आपको मिल सकता है, तो इसको ऑन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर show network, show available network लिखा हुआ है, तो इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे है ओप्पो एफ सेवनटीन प्रो, जो कि मेरा जो मोबाइल है जिसको मुझे कनेक्ट करना है। तो आपको एक बार क्या करना है, जो भी अगर ऑन है तो इसको बंद करना है और यहाँ पर टर्न वाईफाई बैक ऑन यहाँ पर मैनुअली लिखा हुआ है, तो इसके ऊपर क्लिक करके आपको वन आवर कर देना है, ठीक है। उसके बाद में आपको वाईफाई को एक बार ओपन कर लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर एफ सेवनटीन प्रो वाला इसको एक बार आपको कनेक्ट करना है पासवर्ड डालकर। अगर फिर भी आपका कनेक्ट नहीं होता है तो फिर आपको यहाँ पर दोबारा आना है, इसी सेटिंग को दोबारा टैब ओपन करना है। उसके बाद में आपको इसको बंद कर देना है। फिर वन आवर वाला है, इसको अगेन आपको मैनुअली कर देना है। उसके बाद में आपको इसको चालू करना है, ठीक है। वाईफाई को ऑन करने के बाद में यहाँ से आप इसको बंद कर लीजिए। अब हम यहीं से वाईफाई, वैसे तो उसी सेटिंग में हम वहाँ से कर सकते थे कनेक्ट, लेकिन मैं आपको यहीं पे करके दिखाऊंगा। यहाँ पर इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। कौन से मोबाइल को आप कनेक्ट करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर ओप्पो एफ सेवनटीन प्रो है, ये मेरा मोबाइल है जिसमें मैंने ऑन कर रखा है, हॉटस्पॉट ऑन कर रखा है। हॉटस्पॉट यहाँ पर आप देख सकते हो कि हॉटस्पॉट मैंने ऑन कर रखा है। तो चलिए इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर कनेक्ट लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। यहाँ पर मैंने पासवर्ड डाल दिया। उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर लूँगा। उसके बाद में हम यहाँ पर चेकिंग नेटवर्क रिक्वायर्ड दिखा रहा है, तो चलिए थोड़ा सा यहाँ पर वेट कर लेते हैं और आपका जो कनेक्ट हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो देख सकते हो Oppo F seventeen pro connected, ठीक है, ये कनेक्ट हो गया है। और मैं आपको क्रोम ब्राउज़र में जाकर इंटरनेट को एक्सेस करके भी दिखा देता हूँ। तो चलिए यहाँ से मैं कोई भी चीज़ें टाइप कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो कि इंटरनेट ओपन हो चुका है और यहाँ पर जो मेरा क्रोम ब्राउज़र में जो मैं नेट चला है वो चल चुका है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इस लैपटॉप से मोबाइल को इंटरनेट से कनेक्ट, Wi-Fi connect कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया और पसंद आया लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा।